आज हम बात करेंगे, मुक्ष, निर्वार, केवल्य, लिब्रेशन, क्या होती है और किसे कहते हैं, एक्चुल में इसके डेफिनिशन क्या है, एक्चुल में इसका मतलब क्या है, क्या मुक्ति का मतलब यह है कि आपके सारे दुख खतम हो जाएंगे और आप किसी ऐसे डामेशन में चले जाएंगे, किसी ऐसे लोग में चले जाएंगे, चाहे आप वैकुंट में चले जाएंगे, आप शिव लोग में चले जाएंगे, या फिर आप सुहर्ग में चले जाए जहां पर आप, जहां पर कोई, कोई बाउंडेशन नहीं है। Well, अगर हम सही से देखें, अब वहां पर आप जाओगे या नहीं जाओगे, It depends on your belief, यह आपके बिश्वास पर depend करता है, आपके belief पर depend करता है। लेकिन एक चीज जो आप खुद बैठे बैठे realize कर सकते हो कि Real Mukti क्या है, Real Moksh क्या है, Real Nirvana क्या है, Real Kevallek क्या है, Real Freedom, Liberation क्या है, वो है Art of Seeing, देखने की कला, क्या देखने की कला? आपके अंदर जो thoughts आ रहे हैं, उसको देखने की कला? आपके सामने जो reality घटरी है, उसको देखने की कला? उसको देखना, आप देखने का मतलब सिर्फ देखना? आपके अंदर जो reactions generate हो रहे हैं, किसी भी चीज को लेकर, उसको देखना? आपके अंदर जो fear generate हो रहा है, उसको देखना? आपके अंदर जो shyness generate हो रही है, उसको देखना? आपके अंदर जो गुसा generate हो रहा है, उसको देखना? आप कुछ गलत देखते हैं, तो आपके अंदर क्या होता है, उस चीज को देखना? आप जब खुश होते हैं, तब आपके अंदर क्या होता है, उसको देखना? आप जब excited होते हैं, उस चीज को देखना? जब आप happy होत and outer आंतरिक और बाहरी रूप से जो भी चीज़े घट रही हैं जो हो रही हैं उन सब को देखना उस देखने में सिर्फ एक की चीज़ बसती है वो है सीर देखने वाला जब आप देखोगे कि वो जो देखने वाला वो जो सीर है वो अनेफेक्टिड रहता है इन देखने कि आप कोई मूवी देख रहे हैं आप किसी एडवेंचर पर है बट यू आर सेफ आप सेफ हैं लेकिन बाहर जो भी चीज़े होती जा रही है वो हो रही है उससे आपको एक थ्रिल मिल रहा है एक्साइटमेंट मिल रहे हैं लेकिन एक स्क्रीन पर एक परदे पर फिल्म चल रही है जहां पर फिल्म में जो है पिक्चर में आग भी लग रही है लेकिन स्क्रीन को कुछ नहीं होगा परदे को कुछ नहीं होगा फिलम में बाड़ भी आ रही है लेकिन पड़यों को कुछ नहीं होगा क्योंकि गोंकि र्ट ई अ और जिए चीज आप अभी से ही कर सकते हो इसको करने के लिए क्लीज्व करना है को या आपको किसी की जुँ है वह वह ऑप्रव्ल की जरूत नहीं है, आपको किसी confirmation की जरूत नहीं है, इसको अभी कर सकते हो, और अगर आप एक second ये दो second के लिए भी ये कर सकते हो, तो आगे भी कर सकते हो, तो देखना, जब आप clearly देखते हैं, तो आप देखते हैं कि, तुम अपना ये जो physical body है, इसमें जो भी चीज़े हलचल हो रही है, ये तुम नहीं हो, और तुमारे जो mind में जो चीज़े हो रही है, तुमारे thoughts related, वो भी तुम नहीं हो, अब इसका मतलब ये नहीं कह रहा कि तुम अपना शरीर नहीं हो, तुम अपना मन नहीं हो, अपने विचार नहीं हो, तुम ये सारी चीज़े भी हो, लेकिन सिर्फ यह नहीं हो तुम और भी कुछ हो तो इसी से आती है freedom कि आपने body की body की covering को अठा दिया आपने mind की covering को अठा दिया अब क्या बचा है? लोगों ने इसको discover करके नाम दे दिया आत्मा बचा है ये आत्मन soul बचे है ये ये देखने वाला द्रिष्टा बचा है ये observer बचा है ये परभ्रहम बचा है जो कि हमेशा आमर रहेगा जो कि है हमेशा जो सिर्फ देख रहा है जो भी चीज़े हो रही है इन देखने में एक आजादी है एक freedom है क्योंकि वो जो देखने वाला वो effect नहीं हो रहा है effect हो रहे है related to thoughts effect हो रही है body hormones effect हो रहे है effect एक biological being effect हो रहा है और उससे related जो उसकी memories है past की वो effect हो रही है but seer is still not affected देखने वाला है वो अभी भी effect नहीं है वो अभी भी देखती ही जा रहा है तो इस देखने में क्योंकि आप react नहीं कर रहे हैं आप सिर्फ देख रहे हैं इस देखने में एक energy है पूरी complete energy कोई energy lose नहीं हो रही है कोई energy loss नहीं हो रही है क्योंकि आप react नहीं कर रहे हैं क्योंकि आप reaction को भी देख रहे हैं उसमें फिर आप देख रहे हैं 100% freedom है उसमें वही बुक्ती है वही निरवाण है वही के वल्ले है वही लिब्रेशन है और अगर आप यह बिलीव करते हैं कि मैं मैं कहीं जाओंगा मैं किसी dimension में चला जाओंगा यूनों वहां पर liberation है बट आप यह तो मानते ही होंगे कि जो देखने वाला है वो तो हर जगे हमेशा रहेगा तो अपने उस देखने वाले को मजबूत करो उसको strong करो उस पर काम करो उसको investigate करो उसको जानो फिर यहां पर meditation आती है और यही है meditation देखना ही meditation है बिलकुल fresh तरीके से किसी भी चीज को देखना आपने आस पास चाहे वो कोई गटना भार की है चाहे वो अंदर की है और वो आप आओगे कि वो जो देखने वाला है वो unlimited है वो एक है वो मेरा किसी और का नहीं वो सबका है आप उसमें ही मर्ज है और जब आप इस पर काम करेंगे इसको जानेंगे बागी काम आप करते ने अपनी लाइफ में आपका profession जो भी है तो आप पाएंगे कि आप इसको बिलकुल objectively देख पाएंगे एक्ट्वल में यह एक ऐसी identity है जो तो सिर्फ देख रही है तो अभी आप मेरे साथ जहां भी हो जिस वक्त भी हो कहीं भी हो अगर आप यह वीडियो जारा उसको देख लो कुछ से कोशिश मत करो बिल्कुल non action में चले जाओ वह अपनी आप तुम्हें देखेगा जस्त कुछ seconds के लिए थैंक्यू वेरी मेंच